द्वंद कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भला जाए। स्वागत है सभी साथियों का स्टडी एग्जाम पर बैठकर आसमान क्या देखता है, जमीन पर बैठकर आसमान क्या देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है। वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की निःशुल्क आप तैयारी कर सके और समय समय पर आपको क्लास मिलती रहे। तो आज हम राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का 2020 में जो पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन हल लेकर आए हैं ताकि आपको पता चल सके कि एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। यदि आपको राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2021-22 की न्यू आपको महिला व बाल अपराध की यदि ई बुक लेना है जिसमें पूरा सिलेबस महिला बाल अपराध का, साथ में 500 से भी ज़्यादा हज़ार के लगभग आपको प्रैक्टिस करने के लिए प्रश्न मिलेंगे, तो ये ई बुक ले सकते हैं, मात्र तीस रुपये की है। इस व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं जो आपको स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। प्रश्न संख्या एक आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, जो कि एग्जाम में पूछा गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किस जिले की जनसंख्या सर्वाधिक है। बहुत ही बेसिक प्रश्न पूछा गया। A Jaipur, B Jodhpur, C Alwar और डी दे रखा है यहाँ पर नागौर। तो 2011 की जनगणना आप अच्छे ढंग से एग्जाम में पढ़कर जाना, इस बार 2022 में जो आपका एग्जाम होगा उसके लिए। इसका राइट आंसर बिल्कुल ए जो विद्यार्थी दे रहे हैं जयपुर, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर आ चुका है। बिल्कुल सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, स्वागत है। क्लास को एक बार लाइक जरूर कर दें, डेली शाम को आठ नौ बजे क्लास होती है। सेकंड प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। वर्तमान यानी 2019 में निर्वाचित लोकसभा में राजस्थान से चुने गए सदस्यों की संख्या कितनी है? ए तीस, बी अट्ठाईस, सी पच्चीस और डी है छब्बीस। तो लोकसभा में राजस्थान से चुने गए सदस्यों की संख्या कितनी है? कमेंट बॉक्स में आंसर बताएं। यदि आपने आंसर सी चुना है पच्चीस, तो आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न संख्या तीन यहाँ पर पूछा गया कि बांकली बांध किस नदी पर स्थित है? बंकली बांध किस नदी पर स्थित है? कहाँ पर है ये? जालोर में। लूणी, काली सिंध, साहिबी नदी या सुकड़ी नदी? आंसर बताएं। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुकड़ी नदी। डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। और ये जालोर जिले में है। किस जिले में है? जालोर जिले में। बहुत ही अच्छा प्रश्न यहाँ पर पुटअप हुआ। क्लास में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, यदि कोई मेरा साथी RAS प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा 2022 की संपूर्ण तैयारी यदि करना चाहता है तो Unacademy एप्लीकेशन पर नया बैच विजय स्टार्ट हो रहा है 10 नवंबर से, जिसमें पूरी अनुभवी और सिलेक्टेड टीम यहाँ पर देख सकते हैं, जिसके द्वारा आपको शानदार और जानदार तैयारी करवाई जाएगी।
Live classes, recorded video, mock test वगैरह सारी सुविधा आपको उपलब्ध मिलेगी। RAJPAL10 कोड का यूज़ करके आप इसमें 10% का डिस्काउंट भी पा सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, अभी Unacademy app को डाउनलोड करें। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न संख्या चार, भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? A Vardhaman, B Siddharth, C है महावीर। तीन ही ऑप्शन आपके सामने बताएं। देखें भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था, यह प्रश्न यहाँ पर पूछा गया। तो बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। बिल्कुल बी सभी का यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखें, इलेक्ट्रॉन की खोज निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने की? Einstein, Galileo, J J Thomson, T R T Wilson. तो देखो इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई, ये साइंस का यानी विज्ञान का प्रश्न पूछा गया, बिल्कुल बेसिक। पिछली बार विज्ञान के एक या दो प्रश्न ही पूछे गए हैं, इस बार ज्यादा भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप साइंस भी जरूर पढ़ें। तो सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, जे जे थॉम्सन ने की थी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखें, दिनांक 20 जुलाई 1905 को किसने बंगाल को दो भागों में बांटे जाने की घोषणा की? पूर्वी बंगाल और जिसमें एक भाग असम का और शेष भाग बंगाल का, दूसरा भाग। तो किसने बंगाल का विभाजन किया? Lord Dufferin, Lord Curzon, Lord William Bentinck या लॉर्ड डलहौजी। तो ये किसके द्वारा बंगाल का विभाजन किया गया? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। बिल्कुल यहाँ पर देख सकते हैं पेपर का लेवल किस प्रकार का है, बी आपका राइट आंसर होगा। आप खुद का यहाँ पर आकलन कर सकते हैं आप कहाँ किस लेवल तक है अभी आपकी तैयारी। अगला प्रश्न पूछा गया कि उत्तराखंड की उच्चतम चो पर्वत चोटी कौन सी है? उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची चोटी का नाम पूछा गया। बहुत सारे विद्यार्थी इसमें गलती किए, बद्रीनाथ, बी है केदारनाथ, कामेट या नंदा देवी। तो इसका राइट आंसर होता है आपका डी, नंदा देवी। डी जो विद्यार्थी बता रहे हैं सभी का यहाँ पर राइट आंसर आ रहा है। नेक्स्ट, राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है या कितनी संख्या अधिकतम हो सकती है? 300, 200, 550 या 250। तो राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? 250। डी यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि राजस्थान के किस क्षेत्र में जयपुर शहर स्थित है? ए है मेवाड़, बी मारवाड़, सी ढूंढाड़ और डी है हाड़ौती। तो देखो मेवाड़ में जयपुर नहीं है, मारवाड़ में भी जोधपुर है अपना इधर, और हाड़ौती में भी नहीं है, कोटा बूंदी झालावाड़ वाला क्षेत्र, मेवाड़ में अपना चित्तौड़गढ़ उदयपुर। तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाता है, ढूंढाड़ क्षेत्र में है जयपुर शहर।
सी आपका करेक्ट है बिल्कुल। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखें, जयपुर की महारानी गायत्री देवी किस वर्ष में पहली बार लोकसभा की सदस्य बनी? 1977, 80, उन्नीस सौ बासठ या उन्नीस सौ सड़सठ? महारानी गायत्री देवी किस वर्ष पहली बार लोकसभा की सदस्य बनी थी? क्या प्रश्न पूछा गया? बिल्कुल सभी विद्यार्थी राइट दे रहे हैं, उन्नीस सौ बासठ। सी आपका यहाँ पर क्या हो जाता? राइट आंसर होता, आधा नंबर मिल गया। और इस बार प्रत्येक प्रश्न आपका एक नंबर का आएगा, पिछली बार आधे नंबर का था। अगला, दौसा शहर का नाम किस पहाड़ी के नाम पर पड़ा? दौसा जो शहर है इसका नाम दौसा वालों को तो आना चाहिए, मन मानगढ़, अलवर, कमलनाथ या देवगिरी। तो किस पहाड़ी के नाम पर रखा गया दौसा शहर का नाम? तो ये देवगिरी पहाड़ी के नाम पर दौसा रखा गया। डी आपका यहाँ पर क्या हो जाता? राइट आंसर माना जाएगा। इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको आप ज्वाइन जरूर करें। नेक्स्ट, राजस्थान में लागू निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति शासन का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? राष्ट्रपति जो शासन है वो सबसे लंबा कार्यकाल कौन सा रहा? दूसरा, तीसरा, पहला या चौथा? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आपका हो जाता है चौथा। डी आपका यहाँ पर क्या हो जाता है? राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि किस नदी को पहले शोक की नदी के रूप में जाना जाता था? घाघरा, काली, महानदी या दामोदर? शोक की नदी किस नदी को कहा जाता है? आंसर बताएं। देखें इंडिया जीके का प्रश्न है, बिल्कुल दामोदर नदी को कहा जाता है। डी आपका यहाँ पर क्या हो जाता है? राइट आंसर है। नेक्स्ट, अगला, संसदीय चुनाव 2019 में निम्नलिखित में से भारत के किस राजनीतिक दल ने विजय प्राप्त की? राष्ट्रीय कांग्रेस, बीजेपी, शिवसेना या समाजवादी पार्टी? तो किस राजनीतिक दल ने विजय प्राप्त की थी? बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी ने की थी। बी आपका यहाँ पर क्या है? राइट आंसर है। अगला देखें, अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया कि महाराजा सूरजमल का अन्य नाम कौन सा था? अपने भरतपुर के जो शासक थे महाराजा सूरजमल, इनका अन्य नाम पूछा गया है। नाहर सिंह, रणजीत सिंह, रतन सिंह या सुजान सिंह। देखो यहाँ पर सूरजमल, इससे यहाँ पर मैच हो रहा है सुजान, ठीक है, तो सुजान सिंह आपका राइट आंसर होता है। D is correct answer. Next, निम्नलिखित में से किस विधानसभा में राजस्थान विधानसभा की सीट संख्या बढ़ाकर वर्तमान स्तर यानी जनवरी 2020 तक के अनुसार, करंट का प्रश्न है, कर दी गई है? तो विधानसभा में राजस्थान विधानसभा की सीटें बढ़ाकर कितनी कर दी गई, यानी किस विधानसभा में इन सीटों को बढ़ाकर किया गया? पांचवी, चौथी, छठवीं या सातवीं? तो राइट आंसर क्या हो जाता है? छठवीं। सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कौन सा दैनिक समाचार पत्र मराठी में शुरू किया गया?
मराठा, केसरी, बंगाल गजट या हरिजन। बाल गंगाधर ने कौन सा समाचार पत्र किया? बंगाल गजट। सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकसभा के सीटों की संख्या सर्वाधिक है? सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटें किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल या मध्य प्रदेश? तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लोकसभा की सीटें हैं और कितनी सीटें हैं आपको यदि आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखो, करंट का पूछा गया, लियोनेल मेसी किस खेल से संबंधित है? हॉकी, गोल्फ, फुटबॉल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करें देखें तो इनका संबंध किस खेल से है? तो फुटबॉल से है। किससे है? फुटबॉल से। सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट, जिन बच्चों को देखभाल और संरक्षण की आवश्यकता हो उन्हें सहज महसूस कराने के लिए अधिकारी को हमेशा किस ड्रेस में होना चाहिए? सिविल ड्रेस, पुलिस की वर्दी, सेना की पोशाक या डॉक्टर की पोशाक? तो अधिकारी को हमेशा सिविल साधारण ड्रेस में रहना चाहिए। ए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जिला अपनी सीमा पाकिस्तान के साथ साझा करता है? कोटा, जयपुर, अजमेर या बाड़मेर? किस जिले की सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है? इस प्रश्न को ध्यान रखना, चार जिले ऐसे हैं राजस्थान के जिनकी सीमा पाकिस्तान को लगती है, श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, बाड़मेर जिला है। डी आपका यहाँ पर राइट होता। अगला देखें, अगला प्रश्न, दिसंबर 2019 के अनुसार राजस्थान विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है? करंट का प्रश्न है राजस्थान, तो ये गुलाबचंद कटारिया, वसुंधरा राजे, अमृतलाल मीणा, ज्योति खंडेलवाल। तो राइट आंसर आपका ए है, गुलाबचंद कटारिया भी है, तो ए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। राजस्थान का करंट का नॉलेज भी थोड़ा होना चाहिए आपको। आचार्य राजेंद्र सूरी का जन्म किस शहर में हुआ? बीकानेर, बी है भरतपुर, सी उदयपुर और डी है जैसलमेर। तो इनका जन्म हुआ था राजेंद्र सूरी का बीकानेर में। नेक्स्ट, अगला देख, यह प्रश्न देखो करंट जीके का पूछा गया, भारतीय वायुसेना ने 27 दिसंबर 2019 को राजस्थान के किस शहर में अपने अंतिम मिग टू स्क्वाड्रन को सेवामुक्त किया? मिग टू को सेवामुक्त कहाँ से किया भारतीय वायुसेना ने? जोधपुर से, बीकानेर से, जैसलमेर से या जयपुर से? तो इसको किया गया जोधपुर से। आपने देखा भी होगा न्यूज में। ए आपका यहाँ पर क्या होता है? राइट आंसर है। नेक्स्ट, किसने 2019 इंडियन प्रीमियर लीग में जीत प्राप्त की? Mumbai Indians, Chennai Super King, Delhi या सनराइज हैदराबाद? तो ये किसने जीत प्राप्त की थी? मुंबई इंडियंस। बिल्कुल ए आपका यहाँ पर राइट आंसर है।
नेक्स्ट एक यहाँ पर देखो महिला बाल अपराध का प्रश्न आ चुका है। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन किस प्रावधान को विश्लेषित करती है? यौन उत्पीड़न के लिए सजा दी गई है धारा तीन सौ चौवन में। बाल विवाह बिल्कुल कोई मतलब नहीं है बाल विवाह का, बाल पोर्नो से भी नहीं है और एसिड अटैक से भी नहीं है। तो ए आपका यहाँ पर राइट आंसर है, धारा तीन सौ चौवन यौन उत्पीड़न के लिए सजा है इसमें। ए आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखो, सूरजमल किस राज्य के शासक थे? पहले सूरजमल का अन्य नाम पूछा गया था, सुजानमल, बिल्कुल सुजान सिंह वगैरह। और सूरजमल के किस राज्य के शासक थे? तो ये अपने भरतपुर के थे। डी आपके यहाँ पर राइट आंसर है। राजस्थान के किस शहर को ताम्र नगरी कहा जाता है? तांबे की नगरी, बूंदी, खेतड़ी, बाड़मेर या टोंक? तो खेतड़ी को कहा जाता है, खेतड़ी झुंझुनू भी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। किसने All India Forward Bloc Party की स्थापना की? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस या Bal Gangadhar Tilak? All India Forward Bloc Party की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये की गई बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो ये कुछ जो पिछला पेपर था उसका जीके के कुछ प्रश्नों को हमने हल किया। यहाँ से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि जीके के किस प्रकार के प्रश्न हैं जो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। और इस बार हमारी पूरी कोशिश है कि हम पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दें राजस्थान पुलिस का और बहुत ही बढ़िया ढंग से करवाएं ताकि विद्यार्थी सेलेक्ट हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा। पिछली बार से भी ज़्यादा से विद्यार्थी इस बार सेलेक्ट हो। महिला बाल अपराध की हमने ई बुक दे दी, कंप्यूटर का अपना कोर्स चल रहा है और थ्योरी की भी कंप्यूटर की क्लासें स्टार्ट कर रहे हैं, आपको मिल जाएगी जल्दी थ्योरी की जो कंप्यूटर की है क्लासें। बाकी राजस्थान जी के टॉपिक वाइज हम स्टार्ट कर रहे हैं, लगातार रेगुलर क्लासेस चलेगी। रीजनिंग भी बहुत सारी क्लासें हो चुकी है, वो देख लेना। मेन मेन जो टॉपिक है जैसे कैलेंडर हो गया, पासा हो गया, आकृतियों की गणना हो गया, घड़ी हो गई, उनकी क्लासें तो पहले हो चुकी है रीजनिंग की। आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है। बाकी आप रामनिवास माथुरिया की बुक से अभ्यास करते रहें घर पर। रीजनिंग वैसे ज़्यादा हार्ड नहीं आती है राजस्थान पुलिस में। और भी क्लासें जो बाकी रही है प्रैक्टिस वगैरह हम करवा देंगे। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।